हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने प्यारे चैनल YouTubeStudy में। आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व। तो आज का हमारा क्वेश्चन पेपर होने वाला है Set-6 के 2019, जो कोड जिसका 824 BO है। इस प्रश्न पत्र के हम केवल फिजिक्स पार्ट को टच करने वाले हैं। इससे पहले की वीडियोस में हमने Set-1 से लेकर Set-5 तक के वीडियोस को अध्ययन करा दिया है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप पहले इस आई बटन को टच करके उन वीडियोस को पहले देख लीजिए। इस सेट के भी हमने प्रश्न 1 और प्रश्न 2 को करा दिया है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आई बटन को टच करके उन वीडियोस को देख सकते हैं आप। पहले आप उन वीडियोस को देख लेंगे तो आपको छोटी-छोटी बारीकी से जो इसमें कॉन्सेप्ट बताए हैं आप क्लियर हो जाएंगे। बहुत अच्छे से हमने उस वीडियोस में एक एक हर न्यूमेरिकल के कॉन्सेप्ट को बताने की कोशिश की है। उम्मीद है कि आपको छोटे-मोटे कॉन्सेप्ट्स जो हरदम फंस जाते हैं, हरदम आपको उलझा देते हैं, उन आप कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कर पाएंगे। तो इसी के साथ आप इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और आप इस चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा। चलिए आज हमारा प्रश्न होने वाला है प्रश्न 3 और प्रश्न 4, इन दोनों प्रश्नों को देख लेते हैं। हमारा प्रश्न है, एक मनुष्य चश्मा पहनकर 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी पुस्तक को स्पष्ट पढ़ सकता है। चश्मे में प्रयुक्त लेंस की क्षमता माइनस दो डायोप्टर है। बिना चश्मे के मनुष्य किस दूरी पर पुस्तक को पढ़ सकता है? प्रश्न बोला है कि चश्मा पहनकर 25 सेंटीमीटर पर रखी पुस्तक है, अगर वो पढ़ लेता है, 25 सेंटीमीटर पे पुस्तक है अगर पढ़ लेता है, और चश्मा का पावर दे रखा है माइनस दो डायोप्टर, माइनस दो डायोप्टर वाले चश्मे को पहनकर वो 25 सेंटीमीटर रखी पुस्तक को पढ़ लेता है। तो बिना चश्मे, मतलब उसका चश्मा हटा दो, तो अब कितने दूरी पर रखा जाए कि वो बुक को आसानी से पढ़ ले। तो चलिए हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर हम दूरी निकालेंगे कि मतलब उसकी आंख की जो नज़दीकी पॉइंट होगी, यहाँ पर क्या निकालने के लिए बोला है, नज़दीकी दूरी, जो उसकी आंख की सबसे नज़दीकी दूरी होगी जिसे वो आसानी से देख सके। नॉर्मल आंख की कितनी होती है, 25 सेंटीमीटर। ये एमसीक्यू में पूछ देता है, तो आप सब छोटी-छोटी चीज़ें याद होनी चाहिए आपको। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो ये हमारा क्वेश्चन था, तीसरा का क्या था ये क्वेश्चन, उसमें दे रखा था यू, यानी कि ऑब्जेक्ट रखा था माइनस पच्चीस सेंटीमीटर पे, हमने रख दिया माइनस पच्चीस सेंटीमीटर पे। माइनस पच्चीस सेंटीमीटर पे क्यों रखा है, अगर आप पहले की वीडियोस में देख चुके हैं तो आपको पता चल गया होगा क्यों माइनस पच्चीस सेंटीमीटर पर रखा है। अब पावर पेन रखा था उस व्यक्ति ने माइनस दो डायोप्टर का लिख दिया। लेन पावर का फॉर्मूला होता है P equal to one upon F, ये फॉर्मूला है। तो हम यहाँ से एफ को निकालिए, F equal to one upon P, इसको इधर कर दिए, इसको इधर कर दिए। चलिए ठीक, यहाँ हमने एफ की वैल्यू निकाल ली one upon minus two, power है पी की value minus two, F equal to minus hundred by two centimetre. यहाँ पर हंड्रेड हमने क्यों किया, क्योंकि जो हमारा फोकल लेंथ आता है वो होता है मीटर में, और इसको हमने हंड्रेड करके बाई ऊपर हंड्रेड करके मतलब डिवाइड करके इसको सेंटीमीटर में चेंज कर लिया।
सॉरी सॉरी मल्टीप्लाई किया यहाँ पर हमने, यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करके इसको सेंटीमीटर में चेंज कर लिया। हम जानते हैं ना one metre equal to hundred centimetre, same वही काम यहाँ पर किया है, इसी का यूज किया है यहाँ पर। यहाँ से एफ की वैल्यू निकाल ली माइनस माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर, यानी हमारा फोकल लेंथ हो गया माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर। जो इंसान है जो चश्मा पहना है ये कैसा पहना है, minus fifty centimetre focal length वाला पहना है। अब सोचिए, थोड़ा यहाँ पर सोचने की ज़रूरत है, अगर ये इंसान चश्मा पहनकर पच्चीस सेंटीमीटर रखी पुस्तक है अगर इसको पढ़ ले रहा है, that means कि इमेज कहीं बन रही होगी, इस पुस्तक को नहीं पढ़ रहा, इस पुस्तक की बनी इमेज को वो पढ़ रहा है। अगर हम इसी इसकी बनी हुई इमेज, उसकी बनी हुई प्रतिबिंब को जब पढ़ रहा है तो उसकी बनी हुई प्रतिबिंब की जगह पर अगर इस पुस्तक को रख दे, that means इसका चश्मा हटा देंगे तभी ये पुस्तक को पढ़ सकता है, कहीं पर जहाँ पर भी बन रही हो। तो हमने इसकी बनी हुई इमेज जो पुस्तक है, वस्तु रखी हुई है पुस्तक है, हमने इसको यू ले लिया है, क्योंकि वस्तु को यू से लेते हैं, जो प्रतिबिंब है इसका हमने वी ले लिया, और हमको भी पता करना है कि इसकी नज़दीकी दूरी कितनी है। तो हम यहाँ पर वी की वैल्यू निकालते हैं। हम लेंस सूत्र के अनुसार जानते हैं one upon F equal to one upon V minus one upon U. तो यहाँ पर हमने वन अपॉन we इधर कर लिया, one upon F plus one upon U. F की वैल्यू पुट कर दी यहाँ से minus fifty centimetre plus one upon U, U की वैल्यू यहाँ पर माइनस पच्चीस सेंटीमीटर है, तो हम यहाँ पर माइनस पच्चीस सेंटीमीटर पुट कर देते हैं। अब इसको सॉल्व कर देंगे, ये हो जाएगा one upon V equal to minus three upon fifty. यहाँ से वी हम निकाल लेंगे minus fifty by three centimetre. That means जो इंसान है, ये जो वी जो इंसान है, अगर हम इसको minus fifty by three centimetre इतनी दूरी पर हम रख दें पुस्तक को, तो वो बिना चश्मे के भी किताब को पढ़ सकता है। तो ये हमारा हो गया दूरी। बस, तो हमने इस क्वेश्चन को कर लिया। चलिए अब इसके अगले क्वेश्चन में देख लेते हैं, इसके अगले क्वेश्चन में क्या दे रखा है। इसका अगला क्वेश्चन है अथवा करके दे रखा है, क और अथवा, ये वाला करिए या ये वाला करिए, दोनों पे हमें सेम मार्क्स मिल जाएंगे चार चार। हम इसको भी कर देते हैं। किसी अवतल लेंस की फोकस दूरी पंद्रह सेंटीमीटर है, वस्तु को लेंस से कितनी दूरी पर रखें कि इसके द्वारा वस्तु का लेंस दस सेंटीमीटर दूर प्रतिबिंब बनाए। लेंस द्वारा उत-, उत्पन्न आवर्धन भी परिकलन कीजिए। तो हमें यहाँ पर क्या निकालना है, वस्तु की दूरी, कि वस्तु हम कितना दूर रखें लेंस से कि हमारा जो लेंस का जो दूरी, जो लेंस से दस सेंटीमीटर दूर प्रतिबिंब, प्रतिबिंब बने, जो इमेज है वो, वो दस सेंटीमीटर दूर बने लेंस से, और उत्पन्न आवर्धन, और हमें इसका मैग्निफिकेशन यानी एम भी पता करना है। चलिए आपने क्वेश्चन पढ़ लिया है, हम इसको सॉल्व करते हैं। ये तीसरा का अथवा वाला है, ठीक है। यहाँ पर हम करने वाले हैं, तीसरा का अथवा अथवा वाला है, आपके लिए लिख दिया ये तीसरा का अथवा। चलिए कर रहे हैं। यहाँ पर हमारा एफ दे रखा था माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर, we दे रखा था माइनस टेन सेंटीमीटर और हमको यू पता करना था। आप समझ रहे होंगे कि v जो है वो माइनस टेन सेंटीमीटर में क्यों है, क्योंकि हमको प्रश्न में बोल रखा है अवतल लेंस। अवतल लेंस कैसा होता है? ऐसा होता है, ऐसा। और इसकी जितनी भी इमेजेस होती है, जितने भी प्रतिबिंब बनते हैं वो इस साइड बनते हैं। तो इस साइड जितनी भी वस्तु रखी होती है या जितने भी प्रतिबिंब होते हैं वो सारे निगेटिव में होते हैं। तो हम लेंस सूत्र का प्रयोग करेंगे। यहाँ पर लेंस सूत्र होता है one upon F equal to one upon V minus one upon U. ये लेंस का सूत्र है। वैल्यू पुट कर लेंगे इस, यहाँ पर हमको यू पता करना है तो हम यू को बाहर कर लेते हैं। यहाँ पर यू को बाहर कर लिए तो ये हो गया हमारा, हो जाएगा one upon V minus one upon F. ठीक है, अब वैल्यू पुट कर लेंगे वन अपॉन यू, दिख रहा होगा आपको, अब दिख रहा है वन अपॉन यू हो गया ना। अब वैल्यू पुट कर लेते हैं, ये v है, v, हाँ चलिए ये हो जाएगा वन अपॉन माइनस टेन, ये कुछ नहीं है अभी, ठीक, माइनस <clears throat> ये हो जाएगा वन अपॉन माइनस फिफ्टीन। तो ये हमारा हो जाएगा one upon U equal to, देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर ये माइनस टेन है ना नीचे, इसको ऊपर, इसको ऊपर कर लेंगे तो ये हो जाएगा one upon minus one upon ten, और ये हो जाएगा plus one upon minus minus plus हो गया वन अपॉन फाइव। क्यों माइनस वन माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया ऊपर नीचे दोनों में हो गया। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारा आ जाएगा one upon U equal to one upon thirty minus one upon thirty, और हमारा यू हो जाएगा, देख रहा होगा आपको, हाँ, तो हमारा यू हो जाएगा माइनस थर्टी सेंटीमीटर, यानी कि ऑब्जेक्ट को माइनस किस लिए आया है, that means ये हमारा इधर का डायरेक्शन दिखा रहा है, मतलब लेंस हमको इधर रखना है वस्तु को, हमको लेंस से तीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखेंगे तो उसका जो इमेज है, जो प्रतिबिंब है, वो लेंस से दस सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा। तो हमने इस क्वेश्चन का हमने दूरी इस क्वेश्चन का हमने फिफ्टी परसेंट यानी दो नंबर लैग काम कर दिया। अब हम इसका मैग्निफिकेशन निकालना है। चार नंबर का क्वेश्चन था, मतलब दो प्रश्न पूछा है, एक प्रश्न ये हो गया, एक, एक ही क्वेश्चन में दो प्रश्न पूछा था, एक यू की वैल्यू फाइंड आउट करनी थी और एक मैग्निफिकेशन फाइंड आउट करना था। तो हमने इसका फिफ्टी परसेंट काम कर लिया, पाँच फिफ्टी परसेंट बाकी उसको भी कर लेते हैं। उसी क्वेश्चन में आवर्धन भी पूछा था, तो आवर्धन यानी मैग्निफिकेशन भी हम पता कर लेते हैं।
धन, इसको हम पता कर लेते हैं। तो मैग्निफिकेशन इक्वल टू होता है V by U, that means M is equal to ten by thirty. V की वैल्यू टेन थी, हमने निकाल क्वेश्चन में दे रखा था, यू हमने थर्टी निकाल लिया था। देखिए हम आपको दिखा देते हैं, यहाँ पर वी की वैल्यू टेन और यू की value thirty, minus thirty minus ten, minus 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 value put करेंगे यहाँ पर, माइनस और माइनस ये कट जाएगा, कितना आएगा m equal to one by three. तो मैग्निफिकेशन हमारा हो गया वन बाई थ्री। तो इस तरह हमने इस क्वेश्चन को भी कंप्लीट कर लिया। हमारा अगला क्वेश्चन क्या होता है, चलिए अगला क्वेश्चन को भी देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, दे रखा है तीसरे का ख, सिद्ध कीजिए कि किसी विद्युत बल्ब का सामर्थ्य उसके प्रतिरोधक के व्यक्रमानुपाती होता है। विद्युत बल्ब का सामर्थ्य व्यक्रमानुपाती होता है। चलिए हम इसको सिद्ध कर लेते हैं। तीसरे का ख है, ठीक है, तीसरे का ख। स्टूडेंट्स हम जानते हैं कि होता है कि P is equal to work done upon time, that means हमने जितना काम किया जितने समय में वो हमारा पावर हो जाता है P हो जाता है। तो P is equal to work done, जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी, जो विद्युत धारा जो हमारा काम कार्य हुआ है वो उसमें उसमें प्राप्त होती है। तो आई का square dot R dot T upon T, W की जगह डब्लू, डब्लू का वैल्यू ये क्या है, हीट, ये भी तो वर्क डन ही है, ठीक है। टी से टी कैंसिल, तो P is equal to I square और R, I dot R, I square dot R, ठीक, समझ रहे होंगे कैसे हो रहा है। तो P is equal to I square R square upon R, R से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आर स्क्वायर हो गया, ठीक। तो P is equal to ये हो जाएगा I R का होल स्क्वायर अपॉन आर, ठीक। तो यहाँ से देखिए P is equal to I dot R का ये हो गया V का स्क्वायर अपॉन आर. ये कैसे आया V का स्क्वायर, नहीं समझ में आया? देखिए हम बताते हैं यहाँ पर आपको, इधर बताते हैं कैसे आया। ओम के नियम के अनुसार क्या होता है, resistance equal to volt upon current, ठीक। तो अब यहाँ V होता है, V equal to इसको इधर कर दिए, इसको इधर कर दिए, that means R dot I, मतलब रेजिस्टेंस इंटू करंट। तो यही तो है resistance into current, resistance into current. इसकी जगह V लिख सकते हैं, तो V लिख के इसको स्क्वायर कर दिया, हो तो गया बस। अब यहाँ पर समझिए, तो ये हो गया पी ई, यहाँ पर नहीं, अभी अभी रुक जाइए। यहाँ पर देखिए, आपने अपने घरों में देखा होगा उनका विभवांतर कितना होता है, 220 वोल्ट। आपके घरों में सप्लाई जो लाइट की होती है वो 220 वोल्ट की होती है। तो वोल्ट तो जस का तस उतना ही रहता है, जितना आपके घर में वोल्ट आ रहा है 220 वोल्ट, उतना ही सप्लाई होता रहता है, लेकिन हम उस पर रेजिस्टेंस जो होता है वो बढ़ जाता है। हम यहाँ पर कैसे समझेंगे, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर हम P equal to V square upon R है, that means ये आर बाई में है, यानी कि प्रोपोर्शनल वन अपॉन आर। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि जो हमारा पावर है वो रेजिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया। हमने इसको यहाँ प्रूफ करके दिखा दिया, ये हमने यहाँ पर प्रूफ करके दिखा दिया। इस तरह हमने इसको भी प्रूफ कर लिया। यही क्वेश्चन था जो एग्ज़ाम में बहुत बहुत चांस बने होते हैं आने के लिए। ऐसे क्वेश्चंस को ज़रूर देख लेना चाहिए, डेरिवेशंस तो ज़रूर देख लेना चाहिए जब ऐसे क्वेश्चंस आते हैं तो। ऐसे दो चार क्वेश्चंस और हैं, थोड़ा देख लेते हैं। अब इसमें दे रखा है ये ख का अथवा करके, तो ख का अथवा करके दे रखा है। क्वेश्चन है हमारा 0.9 मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल वाले तार की एक कुंडली को two into ten to the power minus two weber प्रति मीटर स्क्वायर के एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखी पर रखने पर कुंडली से वृद्ध चुंबकीय फ्लक्स कितना होगा यदि कुंडली का तल चुंबकीय क्षेत्र के अनुदिशित होगा। मतलब जो कुंडली, जो कुंडली का तल है वो कुंड चुंबकीय क्षेत्र में ही, कुंड जैसे चुंबकीय क्षेत्र जिधर की तरफ फ्लो कर रहा है उसी दिशा में अगर हम कुंडली का तल रख देते हैं तब हमारा बल कितना उत्पन्न होगा, हम उसी फोर्स को निकालना है। सॉरी सॉरी हमारा चुंबकीय फ्लक्स निकालना है, चुंबकीय फ्लक्स कितना होगा। चलिए देख लेते हैं हमारा पहला क्वेश्चन, तीसरा का अथवा का पहला, तीसरा ख का अथवा का पहला। ठीक है, इसको सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन पढ़ लिया होगा आपने, नहीं पढ़ा तो वीडियो को थोड़ा बैक करिए, पढ़ लीजिए। अथवा वाला था, अथवा, ठीक है। देखिए फॉर्मूला होता है फाई, मैग्नेटिक फ्लक्स निकालने के लिए phi equal to B dot A cos theta. B होता है चुंबकीय क्षेत्र और ए होता है क्षेत्रफल।
बी होता है चुंबकीय क्षेत्र और ए होता है क्षेत्रफल। जो तार होता है क्षेत्रफल कितना दे, जो तार जिससे कुंडली बनी हुई है। हाँ तो देखिए हमारा बी दे रखा था क्वेश्चन में two into ten to the power minus two और ए क्षेत्रफल दे रखा है zero point nine metre square. कुंडली को रखा गया था, पहले कंडीशन में दे रखा है मैग्नेटिक फील्ड, जैसे जिधर की तरफ मैग्नेटिक की धाराएं हैं, मैग्नेटिक वेव है, उसी दिशा में रखने के लिए तल में कुंडली का तल उसी दिशा में रखने के लिए, तो क्या होगा चलिए पता कर लेते हैं। जब उस दिशा में होगा तो हमारा जो थीटा एंगल जब बनेगा, जो थीटा एंगल बनने वाला होगा, ये जो कॉस थीटा जो एंगल बनेगा उस समय वो जीरो हो जाएगा, क्योंकि उसी की दिशा में, इस दिशा में मैग्नेटिक फ्लक्स जा रही है, इसी दिशा में हमने कुंडली को भी रख दिया, तो कुंडली से मैग्नेटिक फ्लक्स के बीच में कितनी का एंगल बना, जीरो का। जैसे इधर मैग्नेटिक लाइन से जा रही है, इधर से इधर की तरफ, और इसी के बीच में हमने इस कुंडली के तल को भी रख दिया, इस कुंडली को रख दिया, तो हमारा कितना एंगल बना, जीरो डिग्री, नो एंगल बना। इसी के ऊपर रख दिया मैग्नेटिक लाइन के ऊपर, तो एंगल ही नहीं बना, तो हमारा थीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा, जीरो। तो जब थीटा इक्वल टू जीरो होगा तो यहाँ पर कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होती है, कॉस जीरो की वैल्यू होती है वन। सॉल्व कर लेंगे अब, अब कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए वैल्यू पुट करते हैं, two into ten to the power minus two into zero point nine one को मल्टीप्लाई करेंगे तो उतना ही हो जाएगा, नाइन ना लिखे, one point eight into ten to the power minus two weber metre. Magnetic flux हमारा होगा उस समय one point eight into ten to the power minus two. दूसरा कंडीशन दे रखा है हमारा चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत। अब चुंबकीय क्षेत्र ऐसे बह रही है, इसके लंबवत ऐसे रखने के लिए, तब क्या होगा, तब यहाँ पर हमारा theta equal to ninety degree बन रहा है इन दोनों के बीच में। जब देख तब देख लेते हैं क्या होता है। ये हमारा दूसरा कंडीशन है। दूसरा कंडीशन में क्या बोल रहा है, थीटा इक्वल टू नब्बे डिग्री, तो कॉस थीटा इक्वल टू, जब कॉस नाइन्टी जब थीटा का वैल्यू नब्बे डिग्री है तो कॉस नब्बे, कॉस नाइन्टी का वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो। यहाँ पर कॉस की, कॉस थीटा की वैल्यू हो जाएगी जीरो, कॉस थीटा की वैल्यू हम पुट करेंगे जीरो। तो यहाँ पर भी phi equal to B dot A cos theta, जब कॉस थीटा ही जीरो हो जाएगी तो इसको कितने भी मल्टीप्लाई करिए तो इसका आंसर भी जीरो आएगा, तो इसका भी हो जाएगा जीरो वेबर मीटर।
Sorry sorry zero metre wave metre, अब दिख रहा होगा आपको जीरो वेव मीटर। मैं इसकी बात कर रहा था। अगर ये थीटा जीरो डिग्री है, थीटा यहाँ पर नाइन्टी डिग्री है, तो कॉस नाइन्टी की वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो कॉस थीटा की जो वैल्यू यहाँ पर कितना लिखोगे, जीरो लिखोगे। तो इसको मल्टीप्लाई करके कितना, इसको कितना भी इन दोनों की वैल्यू है, अगर जीरो से मल्टीप्लाई कर दोगे तो जीरो ही तो हो जाएगा, तो आंसर इसका जीरो हो जाएगा, नो कैलकुलेशन, आसानी से हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, दे रखा है दो प्रतिरोध तीन ओम और पाँच ओम के हैं, इन्हें किस सेल से जोड़ने पर कौन सा प्रतिरोध अधिक गर्म होगा यदि इन पर परस्पर, पहला कंडीशन दे रखा है श्रेणी क्रम में तथा दूसरा कंडीशन दे रखा है समांतर क्रम में जोड़िए। ठीक है, सॉल्व करके हम आपको दिखाते हैं इसको कैसे करना है। वो क्वेश्चन हमारा चौथा नंबर था, चौथा नंबर, हाँ चलिए कर लेते हैं। पहले हमको बोला था श्रेणी क्रम में जोड़ने के लिए, पहले हमारा श्रेणी क्रम का बात किया था, तो हम इसको श्रेणी क्रम में जोड़ के दिखा देते हैं। श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम में क्या होगा, हमारा रेजिस्टेंस दे रखा था तीन ओम का, एक एक तीन ओम का रेजिस्टेंस था, एक दूसरा पाँच ओम का। अगर इसको हम श्रेणी क्रम में यहाँ पर एक डायग्राम बनाकर आपको थोड़ा दिखाते हैं, यहाँ पर तीन ओम का और यहाँ पर पाँच ओम का श्रेणी क्रम में जोड़ने पर बोला है कि इन सब, इन दोनों में से, दोनों रेजिस्टेंस में से सबसे ज़्यादा गर्मी किसमें उत्पन्न होगी अगर हम इसको किसी बैटरी से जोड़ते हैं तो। क्वेश्चन में देख लीजिए, क्वेश्चन हमारा ये रहा, दो प्रति तीन और पाँच ओम के इन्हें किसी सेल से जोड़, किसी सेल से जोड़ रहे हैं, जोड़ने पर कौन सा प्रतिरोध अधिक गर्म होगा। हमें इनकी गर्मी पता करनी है, कौन सा प्रतिरोध अधिक पता ज़्यादा गर्म होगा। तो स्टूडेंट्स आप जानते हैं कि जब कोई रेजिस्टेंस श्रेणी क्रम में जुड़ा रहता है तो हमारा जो आई होता है, मतलब करंट होता है, वो कांस्टेंट यानी सेम फ्लो होता है, पूरे सर्किट में सेम फ्लो होता है। तो हम यहाँ जब करंट सेम होता है तो हम यहाँ जानते हैं H is equal to I square dot R dot T. Heat, हमें हीट पता करना है तो I square dot R dot T. यहाँ पर हम आई स्क्वायर करंट पूरे सर्किट में कांस्टेंट है, सभी की जगह बराबर बह रहा है, तो हम इसको कंसीडर नहीं करेंगे, इसको हम बस आई स्क्वायर सभी के लिए बराबर मान लेते हैं। टी हम सबके लिए भी बराबर समझेंगे, लेकिन आर, आर तो वेरी कर रहा है, यहाँ पर तीन ओम का, यहाँ पाँच ओम का है, तो इस पे हमारा बात बनती है, हमारा इस पे आंसर निकल सकता है कि जब आर प्रोपोर्शनल एच प्रोपोर्शनल आर, इसका मतलब ये हुआ कि अगर आर जितना बड़ा रहेगा हीट उतना अधिक होगा। इसमें देखिए आर इन दोनों में बड़ा ये है, रेजिस्टेंस की वैल्यू इसकी ज़्यादा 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 है पाँच ओम है, ये तीन ओम है, तो इन दोनों में सबसे ज़्यादा गर्म पाँच ओम वाला होगा। तो इस तरह हमने निकाल लिया, इसमें पाँच ओम हमारा आंसर हो जाएगा पहले में ज़्यादा गर्म होने के लिए। ये हमारा दूसरा पहला पहला का था और ये हमारा दूसरा, दूसरा में समांतर क्रम में बोला है, हाँ समांतर क्रम, समा समांतर क्रम में, समांतर क्रम। चलिए <clears throat> समांतर क्रम में कैसे, ये रेजिस्टेंस है ठीक, और इस यहाँ किसी सेल से जुड़ा हुआ है, किसी सेल से जुड़ा हुआ है। तो जब यहाँ पर जब किसी सेल से जुड़ा है तो यहाँ पर V बराबर होगा, दोनों जगह पर <clears throat> V की वैल्यू सेम होगी, यहाँ V की वैल्यू सेम होगी। तो यहाँ जब V की वैल्यू सेम होगी तो हम स्टूडेंट्स जानते हैं H equal to V square upon R dot T, V square equal to H square, H equal to V square upon R T. तो यहाँ पर कंसीडर करेंगे, हम इसको ले ले रहे हैं तीन ओम और ये रेजिस्टेंस हमारा पाँच ओम का, ठीक है। यहाँ पर हम ले लेते हैं V की वैल्यू सेम है, सेम है, छोड़ दिए, T time भी हम यहाँ पर सेम ले रहे हैं, तो हमारे यहाँ पर क्या हो जाएगा, H equal to हमारा किस पे वेरी कर रहा है, हमारा हीट यहाँ पर वेरी करेगा R पे, अलग हो जाएगा। यहाँ इसका मतलब ये हुआ H is inversely proportional to R, that means resistance अगर छोटा रहेगा तो हीट उतना ही अधिक होगा, रेजिस्टेंस बड़ा होगा तो हीट कम होगा। इसमें रेजिस्टेंस छोटा कौन सा है, तीन ओम का रेजिस्टेंस छोटा है पाँच ओम से, इसमें ज़्यादा हीट उत्पन्न तीन ओम वाले में होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा तीन ओम का रेजिस्टेंस, इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौथा का लास्ट जो दे रखा है अथवा करके, तो ये वाला करिए ये वाला करिए, बात दोनों एक ही है। इस क्वेश्चन को चौथा का ये ठीक है, three point two into ten to the power minus nineteen coulomb का आवेश ten to the power six metre per second के वेग से तीन वेबर मीटर स्क्वायर तीव्रता वाले चुंबकीय क्षेत्र में सात डिग्री के कोण पर प्रवेश करता है। आवेश पर लगने वाले बल की गणना कीजिए। चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश कण पर लगने वाले चुंबकीय बल की दिशा ज्ञात करने के लिए आवश्यक नियम लिखिए। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को मैं हिंट कर दे रहा हूँ, अगर आपको नहीं समझ में आए तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, मैं इस क्वेश्चन को स्पेशली करा दूंगा। वैसे मैं आपको यहाँ पर बता दे रहा हूँ, हिंट कर दे रहा हूँ थोड़ा। तो वाला देखिए यहाँ पर क्या करना है, v की वैल्यू दे रखी है ten to the power six metre per second. V यानी वेग है, v यानी वेग है। B की वैल्यू भी तीन वेव मीटर दे रखी है, मीटर तीन वेव मीटर पर सेकेंड स्क्वायर दे रखी है। B हमारा चुंबकीय क्षेत्र है, B हमारा चुंबकीय क्षेत्र है। और Q, Q की वैल्यू भी हमारा आवेश, यानी Q की वैल्यू आवेश हमारा दे रखा है थ्री डॉट टू यानी three point two into ten to the power minus nineteen coulomb, ठीक। और हमारा कोण, जो कोण कौन सा कोण, वेग और चुंबकीय क्षेत्र के बीच में जो बना कोण है, वेग और चुंबकीय क्षेत्र, ये वेग और ये चुंबकीय क्षेत्र जो बना वाला कोण है, जो वेग और चुंबकीय क्षेत्र के बीच में जो बना कोण है वो साठ अंश दे रखा है, यानी कि हमारा कोण दे रखा है साठ अंश का। तो हमें यहाँ फोर्स पता करना है कि फोर्स हमारा यहाँ कितना निकलेगा, कौन सा बल की आवेश पर लगने वाले बल की गणना करनी है। गणना कीजिए, आवेश पर लगने वाले बल की गणना कीजिए। तो हम यानी कि Q पर जो लगने वाला बल है इसकी गणना करनी है। तो यहाँ पर हम F मॉड, F मॉड यानी कि हम केवल कांस्टेंट वैल्यू परिमाण निकालेंगे केवल, ना कि डायरेक्शन। तो Q equal to V, F equal to Q V B sine theta, sine theta की वैल्यू सिक्सटी हो जाएगी। इस पर रख के आप इसको सॉल्व कर लेंगे इस फॉर्मूले पर। और इसका फिर आवेश पर लगने वाले नियम बताना है, तो इसका नियम होगा फ्लेमिंग का दाहिना हाथ का नियम, फ्लेमिंग का दाहिना हाथ का नियम। और इस फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम का इसमें प्रयोग करेंगे। तो इसी के साथ मैंने इस क्वेश्चन को भी हिंट कर दिया है। अगर आप क्वेश्चन नहीं कर पाते, नहीं समझ में आता, तो आप कमेंट बॉक्स में बोल दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं इस क्वेश्चन के लिए स्पेशल वीडियो बना दूंगा। तो अंत तक इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। बने रहिएगा इसी तरह हमारे चैनल के साथ। Bye bye.